StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, रशिया और Ukraine वॉर की वजह से जो एक सबसे बड़ी समस्या सामने निकल कर आ रही थी वो ये था कि क्या विश्व के अंदर जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, लो इनकम कंट्रीज हैं, वहां पर भुखमरी के हालात हो जाएंगे। क्योंकि यहां पर रशिया और Ukraine आपको पता होगा वर्ल्ड के लार्जेस्ट एक्सपोर्टर हैं वीट के। कई सारी चीजें हैं जो कि एक्सपोर्ट की जाती हैं, फूड grain export किया जाता है और वो अगर नहीं किया जाता तो इससे बहुत बड़ी समस्या खड़ी हो जाती। तो यहां पर ये जो पूरा एक डील हुआ है जिसकी हम चर्चा करेंगे वो है रशिया Ukraine के बीच में ग्रेन को लेकर डील हो गया है, जिसके अंदर टर्की और यूएन भी शामिल है। तो इसको डिटेल से समझते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है यहां पर और क्यों इतना इंपॉर्टेंट है भारत के पर्सपेक्टिव से भी, वो भी मैं आपको बताऊंगा। काफी कुछ जानने को है, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा UPSC का Foundation Batch दोस्तों बहुत ही जल्द इसके अंदर यहां पर जो सीट्स हैं वो फिल होती जा रही हैं, तो जल्द से जल्द आप इसके अंदर Enrol कर सकते हैं। और यहां पर आपको पता होगा कि हमारे द्वारा Live Classes दिया जा रहा है, 900 plus hours of live coaching. इसके अलावा वन टू वन मेंटरशिप दे रहे हैं आपको। Prelims के लिए स्पेसिफिकली एमसीक्यू हो गया, डेली Current Affairs प्रोग्राम हो गया, क्रैश कोर्स हो गया Prelims का, वो भी लाया जाएगा आगे चलकर। मेंस के लिए आंसर राइटिंग प्रैक्टिस, ये सारी चीजें सिर्फ और सिर्फ 19,500 में अभी के लिए है। प्राइसेस बढ़ेंगे जैसे जैसे इसके अंदर सीट्स फिल हो रही हैं। और अगर आप इसको Enrol करना चाहते हैं इस प्राइस पर तो use the code Ankit live हमारे ऐप और वेबसाइट पर। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हो तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या। देखिए, रशिया और Ukraine के बीच में सेपरेट एग्रीमेंट हुआ है with Turkey and UN. Actually क्या आप समझने की जरूरत है कि देखो, रशिया और Ukraine तो अभी वॉर में चल रहे हैं, अभी वॉर एंड नहीं हुआ है, तो रशिया Ukraine साथ में तो यहां पर कोई किसी प्रकार का एग्रीमेंट करने के लिए रेडी नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि यहां पर रशिया और Ukraine से जो फूड ग्रेन है, स्पेशली Ukraine से बड़ी मात्रा में फूड ग्रेन को एक्सपोर्ट किया जाता था, लेकिन यहां पर जो वॉर चल रहा था इसकी वजह से फूड grain export नहीं हो पा रहे थे और बहुत सारी समस्या सामने आ रही थी। इसको देखते हुए यहां पर टर्की और यूएन, अब टर्की को इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि यहां पर अगर आप देखोगे लोकेशन जो है उसमें टर्की का काफी इंपॉर्टेंट रोल है। ब्लैक सी से कोई भी अगर शिप को गुजरना है तो वो टर्की के थ्रू ही यहां से गुजरेगा। आपको पता है सी ऑफ मरमरा हो गया, इधर से गुजरते हुए मेडिटेरेनियन सी में जाएगा, तो ये जो पूरा रास्ता है वो टर्की से होकर गुजरता है, टर्की इसके कंट्रोल में है, तो यहां पर टर्की जरूरी हो जाता है और ओवरऑल इंटरनेशनल जो ऑर्गेनाइजेशन है यूनाइटेड नेशन वो भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो जैसा कि आप देख सकते हो यहां पर जो यूएन के चीफ हैं एंटोनियो गुटेरेस और टर्की के प्रेसिडेंट हैं अर्डोगान, इन लोगों के द्वारा साथ मिलकर जो पूरा डील है उसको साइन करने की कोशिश की गई और इसके तहत यही होगा कि Ukraine का जो ग्रेन है वो एक्सपोर्ट हो सकेगा बाकी देशों को और साथ ही साथ रशिया का भी जो ग्रेन है, फर्टिलाइजर है, बाकी की चीजें हैं, उसको एक्सपोर्ट किया जा सकेगा। यहां पर आप देख सकते हो जो टर्की के प्रेसिडेंट एर्डोगान है उन्होंने यही कहना था कि today there is a beacon on the Black Sea. Obviously बात है, ब्लैक सी में यहाँ पर एक रास्ता दिख रहा है ताकि जो एक्सपोर्ट रुका हुआ था इतने लंबे समय से वो फाइनली जो है हो सकेगा। अब क्वेश्चन ये है कि डील एग्जैक्टली है क्या। देखो, वर्ल्ड का लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है Ukraine वीट के मामले में। अगर मैं आपको बताऊं तो वीट हो गया, कॉर्न हो गया, सनफ्लावर ऑयल हो गया। इसके अलावा यहां पर प्रॉब्लम यह था कि रशिया के द्वारा जो भी इन्वेजन चल रहा था, वॉर चल रहा था, उसकी वजह से पूरा ब्लॉकेड हो रखा था। ये ब्लैक सी जो है यहां पर प्रॉब्लम हो रहा था। स्पेशली आपको पता ही होगा क्राइमिया तो जो है 2014 में ही रशिया के अंडर आ गया था। इसके अलावा ये वाला जो पूरा हिस्सा है यहां पर भी रशिया ने पूरी तरह से कब्जा कर लिया। ये जो मैरियोपोल जो पोर्ट हो गया, काफी बड़ा पोर्ट है। तो यहां पर Ukraine के पास जो हिस्सा इस समय है वो है आपका ये वाला साइड का हिस्सा, ओडेसा आपने सुना होगा, एक काफी इंपॉर्टेंट पोर्ट है ओडेसा। तो Ukraine ओडेसा से यहां पर भेजना भी अगर चाहे तो वो पॉसिबल नहीं था वॉर टाइम के बीच में। तो ये सेफ पाथेस के माध्यम से शिप गुजर सके, इसी के लिए ये पूरा डील हुआ है। I hope कि अब आपको समझ में आ गया होगा। अभी तक क्या हो रहा था कि थोड़ा बहुत एक्सपोर्ट जो किया जा रहा था वो Ukraine से आपका रेल रोड के माध्यम से यूरोप के थ्रू होते हुए जा रहा था और थोड़ी बहुत चीजें हो पा रही थी, ज्यादा नहीं हो पा रहा था। और यहां पर यूक्रेनियन और रशियन मिलिट्री के जो डेलीगेशंस हैं उन्होंने पिछले हफ्ते ही एक डील को लेकर, एक टेंटेटिव डील आप कह सकते हो, एग्रीमेंट कहीं ना कहीं पहुंच रहे थे, लेकिन फाइनली अब जाकर ये जो है वो पूरी तरह से एग्रीमेंट डील साइन कर लिया गया है। और इसमें भी जो एक इंपॉर्टेंट चीज मैंने आपको बताया कि रशिया और Ukraine इन्होंने साथ में डील साइन नहीं किया है। यहां पर Ukraine ने यूएन और टर्की के साथ मिलकर डील साइन किया और साथ ही साथ रशिया ने जो टर्की और यूएन है उसके साथ मिलकर साइन किया। तो एक प्रकार से इनडायरेक्ट ये पूरा जो डील है दोनों के बीच में हुआ है, आप कह सकते हो। अब इस डील के अंदर क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं, एक दो जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि सेफ पैसेज दिया जाएगा शिप को, जो शिप यहां से गुजरनी है उनको सेफ पैसेज मिल सके, उसके ऊपर रशिया या Ukraine कोई भी हमला ना करे, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है डील के अंदर। इसके अलावा यहां पर इस्तानबुल में, इस्तानबुल की अगर आप लोकेशन देखोगे यहां पर ये एग्जैक्टली इधर देखने को मिलेगा, ये बॉस्फोरस स्ट्रेट आपने सुना होगा राइट, वो यहीं से होकर जोड़ जाता है। तो इस्तानबुल जो है वो यूरोप के वाले हिस्से में आता है बेसिकली, दोनों तरफ आपको देखने को मिलेगा। तो यहां पर एक सेंटर बनाया जाएगा जो मैंने आपको बताया, ये आप देख सकते हो कंट्रोल सेंटर, ठीक है, इस्तानबुल में। उसमें यहाँ पर यूएन के स्टाफ होंगे, टर्की के स्टाफ होंगे, रशिया और Ukraine के ऑफिशियल्स होंगे, और वो इस पूरे प्रोजेक्ट को लेकर जो भी शिप्स गुजरेंगी उसके उसको लेकर कोऑर्डिनेट करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर इंस्पेक्शन भी किया जाएगा शिप का कि कहीं वेपन्स तो नहीं भेज रहा है। मान लो रशिया जो है वो कहीं बाहर के देशों से वो वेपन्स तो नहीं मंगा रहा है अपने पास किसी प्रकार का। इसके अलावा जो अगर ऐसा कुछ होता है तो Ukraine का कहना है कि यहां पर इमीडिएट मिलिट्री रिस्पॉन्स होना चाहिए। मान लो कोई शिप है, वहां से वेपन्स ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है, तो वो प्रोवोकेशन हो गया एक प्रकार से, तो वो ऐसा ना हो, ये हमें चेक्स एंड बैलेंसेस बनाकर रखने हैं। देखो अभी क्या हुआ था कि वॉर के पहले एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि Ukraine करीब 22 मिलियन टन्स ऑफ एक्सपोर्ट करेगा ग्रेन का, और कई सारे एग्रीकल्चर प्रोडक्ट का। लेकिन यहाँ पर ब्लैक सी में जिस तरह से वॉर चल रहा था पूरा, उसकी वजह से चीज़ें नहीं हो पाई। और यूएन के जो चीफ हैं एंटोनियो गुटेरेस, उन्होंने सबसे पहली बार इसको लेकर अलार्म रेज किया था और ये कहा था कि अगर Ukraine से एग्रीकल्चर प्रोडक्शन नहीं जाता है, एक्सपोर्ट नहीं होता है, रशिया से ग्रेन और फर्टिलाइजर एक्सपोर्ट नहीं होता है, तो वर्ल्ड के अंदर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। उन्होंने अप्रैल में ही इस चीज़ को कह दिया था और फाइनली इसी को लेकर कंसर्न बढ़ रहा था, तो कहीं ना कहीं जून के महीने में ये पूरा जो पैकेज है उसको डील को साइन करने की कोशिश की गई, प्रपोज किया गया और फाइनली यहां पर अब ये डील साइन किया गया है, जिसकी वजह से बताया जा रहा है कि डेवलपिंग कंट्रीज में जहां पर लोगों को ऐसा लग रहा था कि 181 मिलियन पीपल, जस्ट इमेजिन 18 करोड़ पीपल हंगर से गुजर सकते हैं, उनको एक प्रकार से सेव करने की कोशिश की गई है। अब क्वेश्चन यह है कि अभी तक चीजें क्यों नहीं हो पा रही थी। देखो, दोनों देश आपस में ब्लेम कर रहे थे। मॉस्को का यहां पर यह कहना था कि Ukraine ने जो है कई सारे सी माइंस बिछा रखे हैं, मतलब कि यहां पर समुद्र में जो माइंस हैं उसको लगा रखा है। लेकिन दूसरी तरफ Ukraine का यह कहना था कि अगर हम अपने शिप्स को यहां से भेजते हैं तो रशिया उसके ऊपर हमला कर देगा। तो दोनों लोग आपस में एक दूसरे की तरफ ब्लेम कर रहे थे और Ukraine बेसिकली इंटरनेशनल गारंटी चाहता था कि अगर यहां से हम कोई शिप भेजते हैं तो रशिया हमारे ऊपर कोई अटैक ना करे। ये इंटरनेशनल गारंटी जो है वो Ukraine चाहता था। Ukraine के जो अथॉरिटीज हैं उन्होंने बार बार यही बोला कि जो ओडेसा पोर्ट है, यहाँ पर ओडेसा पोर्ट से हम कोई भी भेजेंगे, यहाँ पर एक कॉरिडोर बनाया जाएगा सेफ पैसेज के लिए, तो उस पर कोई भी हमला नहीं होना चाहिए। और ये सारी चीजें जो हुई हैं इसको लेकर जो यूएस है उसकी तरफ से भी बयान आया, उन्होंने welcome किया इस स्टेप को। लेकिन यूएस जो है वो थोड़ा सा एग्रेसिव है। यूएस का कहना है कि हमें अब अकाउंटेबल ठहराना पड़ेगा रशिया को, जो भी एग्रीमेंट हुआ है वो प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट हो, और साथ ही साथ जो Ukraine है वो अपने फूड ग्रेन्स को जो है एक्सपोर्ट कर सके, इसको लेकर हमें देखना होगा कि ये पूरा कमिटमेंट जो है वो फुलफिल किया जा रहा है। और इसके अलावा आप देख पाओगे लिखा है कि it has been far too long that Russia has enacted this blockade, मतलब कि यूएस जो है बार बार यही कह रहा है कि सब कुछ रशिया की गलती है, सब कुछ इस तरह से हो रहा है। जो भी है, खैर वैसे मैं आपको बता दूं कि भारत ने, आपको याद होगा, यहां पर एक काम किया था कि जब वीट के प्राइसेस बहुत ज्यादा बढ़ रहे थे दुनिया भर के अंदर, तो भारत ने काम किया था कि एक्सपोर्ट के ऊपर बैन लगाया था, जिसको लेकर काफी क्रिटिसिज्म हुआ था भारत के ऊपर कि भारत वीट के ऊपर ऐसे एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट के ऊपर बैन क्यों लगा सकता है। लेकिन भारत का देखिए एक बहुत ही अच्छा बयान आया था। हमारा ये कहना था कि देखिए एक्सपोर्ट के ऊपर बैन हमें इसलिए लगाना पड़ रहा है क्योंकि स्पेकुलेशन चल रहा है इंटरनेशनल मार्केट में, क्योंकि Ukraine और रशिया से वीट जा नहीं रहा था, जिसकी वजह से क्या हो रहा था कि अचानक से इंडियन वीट की डिमांड बढ़ गई थी और जो ट्रेडर्स हैं वो बिचौलिए जो होते हैं वो इसका फायदा उठा रहे थे। जैसे सिंगापुर हो गया, दुबई हो गया, वहां उधर से ऑर्डर आता था और वहां पर से जो है फिर दूसरी जगह वीट चला जाता था, उसको स्टोर कर लिया जाता था ताकि इसका ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट उठाया जा सके। तो भारत ने इसी को देखते हुए ये बोला था कि यहाँ पर हम नहीं चाहते कि जिस तरह से कोविड वैक्सीन की तरह जो चीजें हुई थी, उसी तरह से वीट को लेकर भी यहाँ पर हो। और हमने उन देशों की मदद की जिनको सबसे ज़्यादा जरूरत था। हमने भले ही वीट के ऊपर एक्सपोर्ट बैन लगाया था, लेकिन हमने स्टिल यहाँ पर वीट को एक्सपोर्ट किया था उन देशों के लिए जिनको इसकी जरूरत थी। और इसी को लेकर आप कह सकते हो अब ये जो डील पूरा साइन हो गया है, जिसकी वजह से अगेन एक रिलीफ मिलेगा और इंटरनेशनल मार्केट में जो कमोडिटी के प्राइसेस हैं उसमें यहाँ पर थोड़ी सी आपको कमी आते हुए देखने को मिलेगी, जो कि अगेन एक इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से काफी अच्छी बात है। जाने से पहले इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो कि वीट के प्रोडक्शन में, गेहूं के प्रोडक्शन में जो है भारत का क्या स्थान है, रैंक है पूरे विश्व भर के अंदर? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC की तैयारी अब दोस्तों काफ़ी आसान हो गई है, क्योंकि ये जो पूरा Foundation Batch है इसमें आपको सभी कुछ तरीके से हम प्रिपेयर कराएंगे, आपको मेंटर, आंसर राइटिंग, हर एक चीज़ दिया जा रहा है। तो आप जल्द से जल्द इस अपनी सीट को ब्लॉक कर लीजिए। और इन केस बाई चांस आपको इनफैक्ट मॉर्निंग Batch ज्वाइन करना है, ये तो आपका इवनिंग Batch है जो फर्स्ट ऑफ अगस्त से स्टार्ट होगा, शाम को छः बजे क्लास होंगी। लेकिन अगर आपको मॉर्निंग Batch एट बजे का लेना है तो उसकी क्लासेस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी हैं, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपको कोड इस्तेमाल करना है अंकित लाइव ऐप और वेबसाइट पर। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Hello, my name is Subiksha and I am student of StudyIQ's Live Foundation Batch for UPSC Civil Services. I want to express deep gratitude to the whole team of StudyIQ because the course is very amazing. The live classes are very good and interactive. The best part of this course is one-to-one mentorship and Gyanvani session because such feature will help the students to stay motivated throughout this long and tough journey. The mentors are very helpful and the current affairs program is also very nice. So I would strongly recommend the new aspirants to enroll themselves for this new course. Thanks so much.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।